Hello students, this is doctor Himanshu Ojha, आपका अपना College Kaka. देखिए, एक क्वेश्चन जो बहुत ज्यादा हमसे पूछा जाता है कि क्या सेकंड राउंड में फिर से नई चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी या पहले वाली ही चलेगी। इसका आंसर हम पहले पिछले वीडियो में भी दे चुके हैं, फिर से स्पेशली इसी बात को सुन लीजिए। कोई भी स्टूडेंट चाहे फर्स्ट उसे कोई कॉलेज मिला फर्स्ट राउंड में, उसने ज्वाइन किया, अपग्रेड कर रहा है सेकंड राउंड में, वो भी ऐसा स्टूडेंट जिसे कोई कॉलेज मिला ही नहीं फर्स्ट राउंड में और वो सेकंड राउंड में अब वापस चॉइस फिलिंग कर रहा है, ऐसा स्टूडेंट भी। थर्ड, वो स्टूडेंट जो पहली बार न्यू रजिस्ट्रेशन सेकंड राउंड में ही कर रहा है, फर्स्ट राउंड में उसे रजिस्टर ही नहीं किया था, ऐसा स्टूडेंट भी। और ऐसा स्टूडेंट जिससे कॉलेज मिला था फर्स्ट राउंड में लेकिन उसने नहीं लिया, छोड़ दिया, ऐसे सारे स्टूडेंट्स को सेकंड राउंड में चॉइस फिलिंग करनी है। यानी इन शॉर्ट हर बच्चे को जिसने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर रखा है, हर बच्चे को सेकंड राउंड में न्यू चॉइस फिलिंग करनी है, Fresh Choice Filing करनी है। पुरानी जो आपने की थी फर्स्ट राउंड में वो अपने आप नल हो जाती है, कैंसिल आउट हो जाती है, अब काम नहीं आती है। तो चाहे आप अपग्रेडेशन ही क्यों ना कर रहे हो, ऐसा नहीं है कि आपने पहले, अ, पचास कॉलेज भरे थे, आपको थर्टी, तीस नंबर वाला कॉलेज मिल गया तो आपको ट्वेंटी नाइन स्टार्टिंग वाले ही रखने हैं। इनकेस आप चाहें कुछ चेंजेस करना कर सकते हो। ये हम कहते हैं कि आपने जब पहली बार चॉइस बनाई होगी तो सोच समझ के बनाई होगी, ऑलरेडी आपने उनतीस को पहले जिनको रखा है वो टॉप होंगे, तीस से अच्छे ही होंगे, इसलिए हम कहते हैं कि उनतीस को जो आपने पहले रखा था उसको वापस रख दीजिए। बट ये कोई ऐसा नहीं है कि मैंडेटरी है, आपको जो चाहे कॉलेज रखिए, हटाइए, रिमूव करना है, ऐड करना है, सीक्वेंस चेंज करनी है, कुछ भी न्यू रजिस्ट्रेशन की जैसे आप जैसे न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं वैसा ही न्यू चॉइस फिलिंग है, Fresh Choice Filing है। कुछ भी करिए चेंजेस सेकंड राउंड में बिल्कुल Fresh Choice Filing है, जो आप चाहें चेंज कर सकते हैं, कुछ बढ़ाना हटाना चेंज करना, जो आप रखना चाहें रख सकते हैं, ये आप ध्यान रखिए, चाहे आप अपग्रेड कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, हर केस में second round choice filling fresh होगी, पुरानी वाली अपने आप कैंसिल हो जाएगी। फिर से आप जितने चाहें उतने कॉलेज रख सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है जैसे पहले वाले राउंड में नहीं थी। इस चीज का भी ध्यान रखें। और जैसा हम हमेशा कहते हैं कि काउंसलिंग को सीखिए, अपने आप करिए बहुत अच्छे से काउंसलिंग और एक बहुत बेहतरीन बेस्ट कॉलेज में पहुंच जाइए। तो wish you all the best for that college जो कि हम कहते हैं एक डिजायर्ड कॉलेज है आपके लिए। और इस चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज कर लीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस आते रहेंगे। All the best.